Hi everyone, Lucknow Super Giants versus Mumbai Indian के बीच आईपीएल का match नंबर तिरसठ है और इस match में Surya Kumar, Ishan Kishan, Quinton de Kock जैसे प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहे हो तो आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि ये match श्री अटल बिहारी वाजपेयी लखनऊ में match होने वाला है और यहाँ पे एवरेज स्कोर 130 का ही रहता है। रन कम बनते हैं, विकेट ज़्यादा से ज़्यादा गिर जाते हैं। तो फिर आप बैट्समैन को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाओगे तो फिर आपका टीम सही नहीं जाएगा और आपको लॉस भी लग सकता है। तो इसके लिए आपको सही ढंग से पिच रिपोर्ट समझना होगा और इस तरह के match special grand league के लिए होता है। तो इसमें आपको पिच रिपोर्ट के साथ सेवन फिक्स प्लेयर, चार ट्रम्प कार्ड, दो lower selection percentage, grand league के कैप्टन वाइस कैप्टन का अच्छा पिक बताने वाला हूं, जिससे कि आप बेहतरीन टीम बना पाओगे और अपने टीम को ग्रैंड लीग में बेहतर रैंक भी दिला सकते हो। स्मॉल लीग भी आपको जीतना काफ़ी आसानी हो जाएगा। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, शुरू से अंत तक वीडियो को देख लेना और वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबा देना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन में मिलता रहे। जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है मेरा telegram ज्वाइन करना, जहां ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की फाइनल टीम मिलती है। स्मॉल लीग से अपने ओपोनेंट को आसानी से हरा देते हो तो जाओ डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में लिंक मिलेगा, वहां से ज्वाइन हो जाना। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये match श्री अटल बिहारी वाजपेयी लखनऊ में match होने वाला है। लास्ट के पांच match की बात करें आईपीएल के तो तीन match फर्स्ट बैटिंग और दो match सेकेंड बैटिंग करने वाले match को विन किए हैं। यहाँ पे डिफेंड करके भी match जीत जाते हैं और चेस करके भी, तो दोनों बराबर हैं। वैसे ये बैलेंस पिच है, लेकिन लास्ट के अगर पाँच match की बात करो तो एवरेज स्कोर 130 ही मानकर चल सकते हो, क्योंकि इससे ज़्यादा रन ही नहीं बन रहा है। वैसे हाई स्कोर इस ग्राउंड के एक सौ तिरानवे का है, जबकि लो स्कोर 121 का है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो बिलो 150 तीन बार बने हैं और 150 से 170 एक बार, जबकि 170 से 190 एक बार भी नहीं बने हैं और 190 प्लस एक बार बने हैं। तो यहाँ पे जनरली देख रहे हो कि 150 के अंदर जो तीन बार बने हैं तो ये लो स्कोर match ही होते हैं, जो कि लास्ट का ही है। वैसे बॉलिंग अटैकिंग की बात करें तो फर्स्ट इनिंग में पेसर को नौ विकेट मिले हैं, वही फर्स्ट इनिंग में स्पिनर को दस विकेट मिले हैं। वही सेकेंड में उन्नीस विकेट मिले हैं पेसर को और बारह विकेट स्पिनर को मिले हैं ये पाँच match में। जबकि जो लेफ्ट आर्म पेसर बॉलर होते हैं उनको भी विकेट मिल जाते हैं, जबकि सेकेंड इनिंग में इस तरह के बॉलर फ्लॉप भी चले जाते हैं। तो फिर चलते हैं लास्ट के match में। वैसे देखा जाए लास्ट के अगर पाँच match में तो चौंतीस विकेट स्पिनर को मिले हैं और सत्ताईस विकेट ही पेसर को मिले हैं। तो कहीं ना कहीं स्पिनर का आंकड़ा ज़्यादा है और यहाँ पे स्पिनर का दबदबा रहता है। वैसे हम लोग देख लेते हैं लास्ट के पाँच match की, तो लास्ट match जो हुआ है लखनऊ और चेन्नई के बीच, तो यहाँ पे रिजल्ट नहीं आया था, बारिश के कारण ये match रद्द हो गया था। उससे पहले फिर भी इसका स्कोर देखोगे 125 ही रन बना पाए लखनऊ की टीम, जबकि चेस करने में कोई रिकॉर्ड ही नहीं है, बारिश में कैंसिल हो गया था ये match. अब देख सकते हो कि 19 ओवर दो बॉल में ये पच्चीस एक सौ पच्चीस ही रन बना पाए थे और इनका सात विकेट गिर गया था। यहाँ पे पेसर को दो विकेट और स्पिनर को पाँच विकेट मिला था ये सात विकेट में। उससे पहले आरसीबी।
और लखनऊ के बीच मैच हुआ था। आरसीबी जैसी टीम पहले बैटिंग करके 126 ही रन बना पाए, वो 9 विकेट पर, जबकि लखनऊ की टीम चेस करने में पूरी 10 विकेट गिर गया और चेस नहीं कर पाए, इस मैच को लॉस कर गए। यहाँ पे पेसर को 5 विकेट और स्पिनर को 9 विकेट मिला था। उससे पहले गुजरात और लखनऊ के बीच मैच हुआ था, तो इसमें भी 135 ही रन बना पाए गुजरात की टीम, जबकि 128 पे इनकी टीम 7 विकेट गिर गया था। तो यहाँ पे भी नॉर्मली देखोगे 6 और 7 विकेट गिरा था, जिसमें पेसर को 5 विकेट और 6 विकेट स्पिनर को। उससे पहले लखनऊ और पंजाब के बीच मैच हुआ था, ये हाई स्कोर मैच हुआ था इस ग्राउंड का इस टूर्नामेंट में, जबकि इस मैच को भी पंजाब विन कर गए थे, लखनऊ लॉस कर गए हैं। और जनरली देखोगे कि लखनऊ इस इस सीरीज में लगातार मैच को लॉस ही कर रहे हैं। तो ये जितने भी मैच खेले हैं रिसेंट में इस ग्राउंड पे, लगभग सभी मैच लॉस कर गए हैं। यहाँ पे भी 8 विकेट लखनऊ का गिरा था और 8 विकेट पंजाब का, जबकि दोनों टीम का पेसर का 10 विकेट और स्पिनर को 6 विकेट मिला था। तो यहाँ पे नॉर्मली देख रहे हो कि पेसर की अपेक्षा स्पिनर को ज़्यादा विकेट मिल रहे हैं, तो आप स्पिनर को ज़रूर सपोर्ट करना। लखनऊ के playing 11 की बात करें तो क्विंटन डिकॉक के साथ काइल मायर्स ओपनिंग करेंगे, प्रेरक मार्कंड है और Mark Stoinis, Nicholas Pooran, Krunal Pandya, Ayush Badoni, Amit Mishra, Avesh Khan, Ravi Bishnoi, Yudhvir Singh and Yash Thakur. तो ये इनके playing 11 है। वैसे इनकी तरफ से देखोगे क्विंटन डिकॉक और काइल मायर्स दोनों सेफ ऑप्शन है। वैसे इनकी टीम अगर चेस करते हैं तो दो, दोनों को अपने टीम में रख सकते हो, क्योंकि यहाँ पे रन कम बनते हैं और सेकेंड इनिंग में इनका कंडीशन भी लग जाता है। सामने वाली टीम स्कोर कम खड़ा करेंगे तो कोई भी बैट्समैन होता है स्लो खेलता है और उस, उसको किसी तरह का प्रेशर नहीं होता है, तो फिर उस कंडीशन में रन मार जाते हैं। तो दोनों सेफ ऑप्शन रहेंगे चेस करने में। फर्स्ट इनिंग में आप क्विंटन डिकॉक के साथ जा सकते हो, काइल मायर्स को आप चाहें तो ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। वैसे इस ग्राउंड पे उतना ज़्यादा बैटिंग नहीं होता है तो आप रिस्क ले ही सकते हो, लेकिन काइल मायर्स का भी लगातार परफॉर्म ठीक ठाक आ रहा है और ओपनर इस ग्राउंड पे ठीक ठाक खेल लेते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग में पेसर जो बॉल करते हैं ना तो उसमें सिंगल सिंगल रन बना जाते हैं। वैसे जब स्पिनर आते हैं तो फिर बॉलर का दबदबा चलने लगता है और विकेट भी अच्छा खासा गिर जाता है। तो उस कंडीशन में आप देख लेना अपने हिसाब से। वैसे मैं क्विंटन डिकॉक को सेफ ऑप्शन लूँगा। अगला प्लेयर मेरा मार्क स्टोइनिस रहेगा। कुणाल पांड्या इस ग्राउंड के लिए काफ़ी बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। वैसे जो पिछले साल इन दोनों के बीच हेड टू हेड मैच हुआ है, इन दोनों के बीच टोटल दो हेड टू हेड मैच हुआ है, जिसमें कुणाल पांड्या एक मैच में ऑलरेडी, वैसे वो मैच मुंबई में हुआ था लेकिन उस मैच में भी 3 विकेट निकाले थे। और इस मैच में कुणाल पांड्या का दबदबा इसलिए रहेगा कि इसका होम ग्राउंड है और फिर इसका बॉलिंग भी इस ग्राउंड पे अच्छा खासा रहता है। अगले प्लेयर अवेश खान है। अवेश खान भी हेड टू हेड में 3 विकेट निकाले थे, 2 मैच खेले थे और इनका टोटल चार विकेट था। एक मैच में ये तीन विकेट निकाले थे और एक मैच में कुणाल पांड्या निकाले थे। वैसे अवेश खान इस मैच के लिए उतना ज़्यादा सेफ नहीं है क्योंकि यहाँ पे पेसर का दबदबा नहीं रहता है। वैसे अगर आप एक विकेट का उम्मीद करोगे तो फिर ले सकते हो, लास्ट के दोनों मैच में एक एक विकेट निकाल कर आ रहे हैं। लेकिन इससे अगर बेस्ट ऑप्शन की बात करें तो या तो आप रवि बिश्नोई के साथ जाएं या अमित मिश्रा के साथ जाएं, तो ये दो सेफ ऑप्शन रहेंगे और इस ग्राउंड पे आप ज़्यादा से ज़्यादा स्पिनर को ही सपोर्ट देना। बाकी प्लेयर का आप देख सकते हो रिसेंट फॉर्म एक एक प्लेयर का। निकोलस पूरन ठीक है, विकेट कीपर में मिलेंगे इनकी तरफ से और ये भी आपके लिए सेफ ऑप्शन इस मैच में रहेंगे जब इनकी टीम पहले बैटिंग करती है। तो फिर मैं जब टीम बनाऊंगा तो आपको दिखा दूंगा कि आपको किस किस प्लेयर को रखने हैं। मुंबई इंडियन के playing 11 की बात करें तो ईशान किशन के साथ Rohit Sharma, Surya Kumar, Nehal Wadhera, Vishnu Vinod and Cameron Green, Tim David, Chris Jordan, Johnson, Behrendorff and Piyush Chawla, Akash Madhwal and Kumar Kartikeya. तो ये इनके playing 11 है। वैसे देखा जाए सेफ ऑप्शन में तो इस ग्राउंड के हिसाब से पीयूष चावला एकदम से सेफ ऑप्शन रहेंगे। वैसे जॉनसन बेहरा ड्राफ्ट है जो कि लगातार कंसिस्टेंट है और विकेट निकालते ही आ रहे हैं, तो इनको भी आप अपने टीम में रख सकते हो। उसके बाद कार्तिकेया रहेंगे। वैसे क्रिस जॉर्डन को आप grand league में ट्राई कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर, इसलिए कि इन दोनों के बीच जो दो हेड टू हेड match हुआ है तो दोनों मैच तो लखनऊ ही विन किए हैं, लेकिन उस मैच में केएल राहुल थे और केएल राहुल दो के दो मैच में वो शतक मारे थे, 100 प्लस दोनों मैच में रन मारे थे और यही रीज़न है कि एक तरफा मैच रन मारकर मैच को विन कर गए थे। लेकिन इस मैच में उस तरह का कोई भी बैट्समैन नहीं है, वो एक ही है जो क्विंटन डिकॉक है। क्विंटन डिकॉक भी उतना ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं है, ये है कि बड़ा स्कोर करते हैं लेकिन इस ग्राउंड पे उतना ज़्यादा रन नहीं बनेंगे बैटिंग से। तो फिर ऐसा होगा कि अगर स्टार्टिंग से ही विकेट गिरना स्टार्ट हो जाता है तो फिर ये थोक में विकेट ले जाएंगे और तीन से चार विकेट निकाल दिए तो फिर कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन बन जाते हैं। तो उस कंडीशन में आप ट्राई कर सकते हो। वैसे अगर सेफ ऑप्शन की बात करें तो कैमरन ग्रीन को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों तरफ से अच्छा पॉइंट देंगे। वैसे देखा जाए तो ये दो प्लेयर ईशान किशन और सूर्या कुमार तो सभी के टीम में रहेंगे क्योंकि सूर्या कुमार लगातार परफॉर्म करके आ रहे हैं, उसी तरह ईशान किशन है, जबकि रोहित शर्मा को बहुत सारे लोग ड्रॉप करेंगे। वैसे ये रोहित शर्मा फर्स्ट इनिंग में ही परफॉर्म करते हैं, सेकेंड इनिंग में इनका उतना अच्छा परफॉर्म नहीं रहता है। लेकिन इस ग्राउंड पे जब रन कम बनते हैं और लखनऊ की टीम पहले बैटिंग करेगा और अंडर 125 या 130।
रन मारते हैं तो उस कंडीशन में रोहित शर्मा स्लो खेलने का सोचेंगे और उस कंडीशन में रन भी बना जाएंगे। तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, वैसे स्मॉल लीग में आप इग्नोर कर सकते हो, इसलिए कि कैमरन ग्रीन और वादरे को लोग लेकर आएंगे, ईशान किशन और सूर्या कुमार रहेंगे ही, तो फिर आप इतने ज़्यादा बैट्समैन अगर इनकी तरफ से ले रहे हो तो फिर कहीं ना कहीं आपको बॉलर को ड्रॉप करने होंगे, जबकि इस मैच के लिए बॉलर ज़्यादा ऑप्शन है और ख़ासकर जो स्पिनर बॉलर रहेंगे उन प्लेयर को ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करना तो आपके लिए सेफ रहेंगे। तो चलते हैं डायरेक्ट टीम पे और वहीं पे हम लोग बात करेंगे टीम की। मैं आ गया हूं डायरेक्ट टीम पे और ये मेरा सेवन प्लेयर है जिसका परफॉर्म आने की ज़्यादा संभावना है। वैसे क्रुणाल पांड्या, कैमरॉन ग्रीन, अमित मिश्रा, बेहरा ड्रप, इन सभी को बहुत सारे लोग हैं जो अलग अलग टीम में ट्राई करेंगे, एक टीम में ट्राई नहीं करेंगे। तो यही रीज़न है कि आप ग्रैंड लीग में भी ये प्लेयर को ट्राई कर सकते हो, क्योंकि बैटिंग सेक्शन में इतना ज़्यादा ऑप्शन है, लोग बैटिंग के फेवर में जाएंगे। डायरेक्ट टीम की बात करें तो क्विंटन डिकॉक, निकोलस पूरन और ईशान किशन है। तीनों को आप अपने टीम में नहीं रखना क्योंकि पिच रिपोर्ट के हिसाब से वैसे देखा जाए क्विंटन डिकॉक और ईशान किशन दोनों ओपनर हैं, तो स्टार्टिंग में पेसर बॉल बॉल कराने आते हैं तो उस कंडीशन में रन मार जाएंगे और ये अपने टीम में जगह बना लेंगे। लेकिन लखनऊ की तरफ से कई बार इस ग्राउंड पे जो कुणाल पांड्या है जो कि स्टार्टिंग में ही बॉल कराए हैं, तो उस कंडीशन में अगर कुणाल पांड्या आते हैं तो फिर ईशान किशन या रोहित शर्मा में कोई एक को ले जाएगा और ज़्यादा ज़्यादा चांस रहेगा कि रोहित शर्मा को ले जाए, क्योंकि ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं, तो फिर रोहित शर्मा को आउट होने की ज़्यादा संभावना रहेगी। वैसे सेकेंड में आप ट्राई कर सकते हैं, तो सेफ ऑप्शन के तौर पर आप दोनों को ट्राई कर सकते हो इस कंडीशन में, क्योंकि अगर मुंबई की टीम पहले बैटिंग करते हैं तो फिर कुणाल पांड्या से बॉल ना कराकर उसके पेसर बॉलर से ही बॉल कराया जाएगा, तो फिर आप ट्राई कर सकते हो। वैसे सेफ ऑप्शन भी रहेंगे और स्मॉल लीग में आपको किसी तरह का डरने की ज़रूरत नहीं है, दोनों को लोग आपके ओपोनेंट भी लेकर आएंगे। बैटिंग सेक्शन में कई सारे ऑप्शन हैं जो कि सूर्या कुमार के साथ काइल मायर्स और तिलक वर्मा वीरा और आपको वादेरा है जो कि वादेरा भी लगातार परफॉर्म करते आ रहे हैं। वैसे देखा जाए तो रोहित शर्मा से बेस्ट बैटिंग करते आ रहे हैं और कई बार अच्छा खासा परफॉर्म भी किए हैं, तो वादेरा को आप ट्राई कर सकते हो, जबकि रोहित शर्मा को आप इग्नोर कर देना। वैसे बहुत सारे लोग हैं जो काइल मायर्स और रोहित शर्मा में कन्फ्यूजन रहेंगे, तो सीधा है कि आप इनको ड्रॉप कर देना। सामने वाले टीम रन कम बनाते हैं तो फिर उस कंडीशन में ये रन मार जाएंगे, तो सेफ ऑप्शन रहेंगे। वैसे अगर रोहित शर्मा और काइल मायर्स में अगर चयन करने का मिले आपको तो काइल मायर्स के साथ जा सकते हैं, नहीं तो इन दोनों में अगर मिले तो आप सीधा वादेर वादेरा के साथ चले जाएं। और यही रीज़न है कि मैं अपने स्मॉल लीग के टीम में भी वादेरा को रखा हूँ, इसलिए कि अगर लखनऊ की टीम चेस करते हैं तो फिर इसकी जगह पे मैं काइल मायर्स को भी ले लूँगा। वैसे मैं ज़्यादा कोशिश करूँगा कि वदेरा को ही रखूँ, वैसे परफॉर्म अच्छा करते हैं और इस match में भी उम्मीद है। वैसे उतना ज़्यादा बैटिंग सेक्शन को मैं सपोर्ट ही नहीं कर रहा हूँ और यही रीज़न है कि मैं ऑलराउंडर और बॉलिंग सेक्शन में ज़्यादा प्लेयर को लिया हूँ और ज़्यादातर स्पिनर को ही सपोर्ट दे रहा हूँ। तो बहरा ड्राफ्ट को मैं सेफ़ ऑप्शन के तौर पे रखा हूँ, आप चाहें तो आप कार्तिकिया को ट्राई कर सकते हो इसकी जगह पे। तो ये मेरी स्मॉल लीग की इनिशियल टीम है जिससे कि आप टीम ज्वाइन कर सकते हो। जबकि grand league की बात करें, वैसे रोहित शर्मा को रखा हूँ, लेकिन रोहित शर्मा की जगह पे काइल मायर्स को आप ट्राई करके grand league की टीम में ट्राई कर सकते हो। ईशान किशन को भी ड्रॉप कर दिया हूँ और मोहसिन खान को ले रखा हूँ। वैसे आप यहाँ पे बहरा ड्राफ्ट है, बहरा ड्राफ्ट अगर काइल मायर्स को यहाँ पे आप ट्राई कर रहे हो तो फिर आप बहरा ड्राफ्ट को ड्रॉप करके कार्तिकिया को ले लेना। वैसे ये grand league की टीम देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा यूनिक नहीं है, बस एक दो प्लेयर यूनिक है जो कि आपको काफ़ी हद तक ठीक करा देगा। वैसे मैं बॉलर को और ऑलराउंडर को ज़्यादा सपोर्ट किया हूँ। लोग जो भीड़ में जा रहे हैं, लोग बैटिंग को ज़्यादा सपोर्ट दे रहे हैं क्योंकि इनकी तरफ से काइल मायर्स है, वादेरा है तो और ईशान किशन विकेट कीपर में है, निकोलस पूरन है, तो बैटिंग को ज़्यादा सपोर्ट दे रहे हैं। लेकिन मैं यहाँ पे बॉलिंग को ज़्यादा सपोर्ट दिया हूँ। इस यही वजह है कि ये आपको थर्टी परसेंट तक रैंक कराएगा, थर्टी परसेंट के ऊपर टॉप में नहीं जाएगा। तो इसके लिए आपको काफ़ी यूनिक टीम बनाना होता है और यूनिक और भी टीम बनाने के लिए आपको पिच रिपोर्ट, फाइनल जो पिच रिपोर्ट होगा उस पर जो टीम बनेगी वो आपको यूनिक टीम होगी, क्योंकि अभी जो है वो फाइनल पिच रिपोर्ट नहीं है। और मैं कई बार बोला हूँ कि जो ग्राउंड में पिच होते हैं वो कई सारे पिच होते हैं, कई सारे इसमें बैटिंग फ्रेंडली भी पिच है जो कि ठीक ठाक डेढ़ सौ प्लस रन बन जाते हैं। तो उस कंडीशन में अगर किसी तरह का न्यूज़ आता है, और यही रीज़न है कि टॉस बहुत बड़ा फैक्टर होता है और टॉस के टाइम का जो न्यूज़ होता है वो फाइनल न्यूज़ होता है। तो इसलिए telegram ज्वाइन करना मत भूलना, चैनल सब्सक्राइब कर लो। Okay, thank you.